बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। astro tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी पंचांग बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर करेगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है मंगलवार का, तारीख है 15 नवंबर 2022, मार्गशीर्ष कृष्ण सप्तमी पर चंद्रमा कर्क राशि और पुष्य नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा 5, शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ दिशा रहेगी पूर्व, राहु काल रहेगा शाम को 3 बजे से लेकर 4:30 बजे तक का, रवियोग रहेगा सुबह 6:43 से लेकर के शाम को चार बजकर तेरह मिनट तक, सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा शाम को चार बजकर तेरह मिनट से लेकर के अगले दिन सुबह छः चौवालीस तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा सुबह नौ बजकर एक मिनट से लेकर के दस बजकर उनपचास मिनट तक। विशेष क्या है, मार्गशीर्ष सप्तमी है और उस दिन विशेष रूप से सूर्य का पूजन किया जाएगा और हमारा जो विशेष उपाय है वो भी सूर्य पूजा से ही जुड़ा हुआ है। बताएंगे आपको आर्थिक सफलता कैसे मिलेगी, उसके लिए राशिफल आखिर तक देखिएगा। शुरुआत करते हैं राशिफल की पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। जल्दबाजी में निर्णय लेने से हानि होगी, परिजन बातों पर गौर करेंगे, धर्म कर्म में शामिल होंगे, जीवन साथी की सेहत सुधरेगी, छात्रों को सफलता मिलेगी। उपाय ये करें कि धर्मस्थल में लाल वस्त्र चढ़ाएं, शुभ अंक 5 रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। संतान के सहयोग से कार्य पूरे होंगे, नए लोगों से संपर्क भविष्य में लाभदायक रहेगा, दाम्पत्य मधुर रहेगा, वाहन सुख के योग हैं, रिश्तेदारों के घर जाएंगे। उपाय ये करें कि हल्दी से क्रीम लिखकर जेब में रखें, शुभ अंक 2 रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। तीसरी राशि मिथुन यानी कि जेमिनाई की बात करेंगे। भाग्य पूरा साथ देगा, मन खुश रहेगा, माता की सेहत पर ध्यान दें, बहकावे में आने से बचें, पैर में चोट लगने के योग हैं, सामाजिक सम्मान बढ़ेगा। उपाय ये करें कि कागज़ पर लाल पेन से स्त्रीम लिखकर पर्स में रखें, शुभ अंक 1 रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। काम में लोग मदद नहीं करेंगे, पुराने रोग परेशान करेंगे, नई संपत्ति में निवेश करेंगे, जीवन साथी से खुलकर बातें करेंगे, दोस्तों के साथ में समय बिताएंगे। उपाय ये करें कि भिखारी को मसूर की दाल दान करें, शुभ अंक 7 रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। स्वभाव में बदलाव आएगा, कारोबारी योजना से लाभ होगा, पड़ोसियों की मदद करेंगे, क्रोध से दूर रहें, परिजन नाखुश रहेंगे, शेयर बाजार से लाभ के योग हैं। उपाय ये करें कि कागज पर लाल चंदन से प्रेम लिखकर धर्मस्थल में चढ़ाएं, शुभ अंक 6 रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। किसी के बहकावे में ना आए, समय रहते सारे काम पूरे होंगे, पिता से मनमुटाव के योग हैं, जीवन शैली में बदलाव आएगा, विरोधियों से विवाद के योग हैं। उपाय ये करें कि गेहूं के दाने कर्पूर से जला दें, शुभ अंक 1 रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल।
सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। काम का समय पर पूरे होंगे, मन खुश रहेगा, बुद्धिबल से सारे कामकाज पूरे होंगे, कार्यस्थल पर अलग पहचान बनेगी, प्रेम प्रसंग के चलते उदास रहेंगे। उपाय ये करें कि तिजोरी में गूगल से धूप करें, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। कार्यक्षमता में वृद्धि होगी, जीवन शैली में बदलाव आएगा, आय के नए स्रोत मिलेंगे, घरेलू माहौल खुशनुमा रहेगा, मांगलिक कार्यक्रम में भाग लेंगे। उपाय ये करें कि तांबे के लोटे से पानी पिएं, शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। करियर में कुछ अच्छे बदलाव आएंगे, करीबी रिश्तेदार कामकाज का विरोध करेंगे, संपत्ति में विवाद का अंत होगा, पिता के व्यवसाय में रुचि कम रहेगी। उपाय ये करें कि नारियल पर मौली लपेटकर गरीब बच्चे को दान करें, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। समय रहते काम पूरे करेंगे, पारिवारिक असहयोग से काम प्रभावित होंगे, घरेलू तनाव समाप्त करने के लिए प्रयास करेंगे, संतान से खुशखबरी मिलेगी। उपाय ये करें कि छत या बालकनी में दीपक जलाएं, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। अत्यधिक व्यस्त रहेंगे, सेहत पर ध्यान दें, तली भुनी चीज़ों को खाने से बचें, जीवन साथी से क्लेश के योग हैं, भाषा में मधुरता लाएं, यात्रा के योग हैं। उपाय ये करें कि यथासंभव हलवे का सेवन करें, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। बारहवीं राशि मीन यानी कि पाइसेस की बात करेंगे। सेहत पर ध्यान दें, घर पर मेहमान आएंगे, खास व्यक्ति की मदद से रुके हुए काम पूरे होंगे, नए कामों की योजना बनाएंगे, पारिवारिक संबंध मजबूत रहेंगे। उपाय ये करें कि धर्मस्थल में मौली चढ़ाएं, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो आर्थिक सफलता आपको दिलाएगा। देखिए खास दिन है, मार्गशीर्ष की सप्तमी है और उस दिन विशेष रूप से सूर्य का पूजन किया जाएगा। तो आप क्या करें, पानी में लाल चंदन मिलाकर सूर्य को अर्घ दें और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें, ओम भास्कराय नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, आर्थिक सफलता निश्चित मिलेगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।